लो, उठा लिया, ए, खार से उठा लिया इसे, और बोल क्या चाहिए तुझे, वा, उठा लिया, अम्मा, उठा लिया, उठा तो लिया है, किन्टु ऐसे खड़े-खड़े, उठाल नहीं पाओगे, असा, तो उठाल के दिखाओ, हाहा, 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 देख मेरी तल्वारबाजी, है यह तो चक्रपानी का शिश्य देव उदास है इतना पढ़ लेकर भी है जोरी कर रहा है क्यूं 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 एक तलवार से तो कोई भी ऐसे कर सकता है जा वो तलवार एक साथ चला कर दिखाओ तो मानू इसमें कौन से बड़ी बात है बहुत अच्छे अब दोनों तलवार चलाते वे एक पैर पर खड़े हो सकते हो ऐसे मैं नहीं अम्मा देखना चाहती है यह यह तो कर लिया जिंतों अब यह करते हुए अपने दोनों प्यार उठा सकते हो हाँ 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 आमा जो तुमने कहा था मैंने तो करके दिखा दिया यह तुम में हिम्मदफ रो कर्कर दिखाओ मैं हरे नहीं नहीं मुझे यह सब कहां आता है मुझे कदापी नहीं आता मैं तो बस यह देखना चाहता था के तुम्हें आता है या नहीं तुझे थे अब मुझे क्या क्या आता है यहार से पात दिवस पात तुम्हें पता चलेगा युद में तियारी रखना फूप तुम सब भैभीत मत हो यह युद्धा तो है किन्तु मूर्ख है ऐसे अवश्य पराज़त कर दूगा किन्तु सोचना यह है कि कैसे अरे तुमने हम को ही उठा कर पटक दिया हम को ही अपने शुपचिन तक को तो मैं क्या करता उस ही ने मुझे कहा उठा कर पटक कर दिखाओ इसे तभी मैं तुमारे बल को मानूँगा तो मैंने वही किया अब मुझे क्या पता था कि उस कंबल के अंदर आप हो तुम तुम उसके कहे में कि स्वेमी धराशाई होगे अब तो समझ में आ गई ना यही हाल रहा तो आपको पराजित करतें से समय नहीं लगेगा नहीं मुझे किसी भी कीमतवा परास्त नहीं होना है अब आप ही हमें कुछ मार्क बताइए कि मैं विजेश्री को किस तरह प्राप्त करूँ अब जो भी करना होगा हमें ही करना होगा अरम करेंगे हमें एक ऐसा उपाए मिल गया है जिससे पंडित रामा किष्णा के ध्यान तुम पर नहीं जाएगा एक नई और बड़ी समस्या कड़ी होगी जिससे तुम से निपटने का उपाए पंडित रामा कृष्णा दूलनी पाएगा और पराजित हो जाएगा तू ऐसी कौन सी समस्या उत्पन करेंगे आप श्यातान सेंग इस बार दोहरा बार होगा समस्या बहुत बड़ी है और पंडित रामा कृष्णा की पराजे सुनिश्चित है पंडित रामा कृष्णा आखिर इस देवदास से क्या शत्रुता है तुमारी माता इतना शिक्षित होने के बाद भी कोई रोजगार नहीं है मेरे पास माता आखिर कब तक कब तक मैं ऐसे ही भटकता रहूँगा माता कब आएंगे मेरे अच्छे दिन समझो अच्छे दिन ने तुमारे घर का द्वार खटकटा दिया है दिवदास गुरुदेवाप आप तो विजय नगर के राजगुरु तथा चारे है ना आप मेरे घर पे कैसे क्या आप मुझे जानते हैं दिवदास तुम चक्रपानी की मैदावी शिष्षे रहे हो परन्तु तुमारी ये दशा देखकर हमें उनकी शिक्षा पर संदे हो रहा है तुम्हें क्या करता इतना के बावजूद मेरे पास कोई रोजगार नहीं है पेट भरने के लिए अन्य नहीं है अगर चोरी ना करूँ तो क्या करूँ अपने इस पेट को कैसे भरूँ चोरी के अलावा मेरे पास और कोई मार्ग नहीं है हम तुम्हें मार्ग दिखाने आये हैं दिगोदास यू समझो कि शीगर ही तुम्हें एक बड़ा ख़जाना मिलने वाला है गुरुदेव चौकुरेव हम सत्य कह रहे हैं बस तुम्हारे दुख के दिन दूर होने वाले प्रंतु तुम्हें बस वही करना होगा जो हम कहेंगे करोगे जी गुरुदेव करूँगा अब तुम्हारी नीद उड़ने वाली है पन्वित रामकृष्णा हाँ क्या हुआ अभी हुआ हीका है होगा तो तब जब आप पराजित होंगे और हम शेतान सिंग के दास बन जाएंगे हाई तुम लोग अभी भी शेतान सिंग को लेकर इतने चिंतित क्यों हो रहे हो कल तुमने देखा न मैंने क्या दशाल की उसकी क्या तुम रूब मिल लामा को पलेतान कर लो मिले लामा के पास हल चीज का समाधान होता है उसे पर तकाले में जितने का भी समाधान हो गई है ना लामा अरे लामा पे तक कहा हो कुछ सोचा है कैसे जितने का ये भी ग्यात नहीं जल्दी से बता दे लामा तिर बाद जितने की उक्ती है ना? नहीं, इत्थो सोच लूँगा कब हमाले दाद बनने के बतार लाबा, तु पहले आता नहीं ला ऐसे तो अश्टादिकत अधीक दिनों के नहीं ले पाएगा अब कब सोचेगा? मेरी मिट्ट्यों की पस्चाथ? अमा, आप ऐसे क्यों कह रही हैं? अरे, मा, ऐसा क्यों कह रही हो? अरे, ऐसा कुछ नहीं होगा कुछ ना कुछ आवाश्य सोच लूगा थोड़ा ध्यारे रखो तुम लोग तो अभी उठते उठते ही भूक लग गई है मैं श्नान करके आता हूँ में लिए भूजन परोशो, हाँ पंडित रामकृष्णा पंडित रामकृष्णा अरे, मंत्री वे राप, प्रणाम पंडित रामकृष्णा माहराज के आदेश पर हम आपको युद्धा बनाने का अभ्यास करवाने आए चलिए, अभ्यास आरंब करते हैं अभ्यास? हर्थात महराज मुझे युद्धा बना करी रहेंगे नहीं, नहीं महराज को ज्यात है कि आप बुद्धी के युद्धा है परंतु उनका ये भी कहना है कि शैतान सिंग से निपटना कोई सरल कार्या नहीं होगा मंत्री वहर, मैं किसी भी तरह शैतान सिंग को पराजित कर दूँगा पंड़त रामकृष्णा, अखाडे में बुद्धी चला निकले समय चाहिए और इसके लिए अखाडे में टिकना अवश्यक है और अखाडे में टिकने के लिए सतर्क्ता और शारीरिक रूप से स्वस्थ होना आवश्यक है चलिए, तो आज हम आपको योद्धा बनने के सारे गोण सिखाते है चलिए भूख चलिए, चलिए, अभ्यास चलिए मंत्रीवर? आज हम आपके मंत्रीवर नहीं है तू कौन है? आज हम आपके रशिक्षक है और आपको हमारे हर आदेश का पालन करना होगा आरम से आपको सब कुछ सीखना होगा चलिए, नमस्कार कीजिए नमस्कार? नमस्कार तो मैं बहुत सललता से कर सकता हूँ पालिकाल से करता है हूँ अत्युत्तम, कितना कर लेते हैं आप? आप जितना बोलेंगे उतना कर लूँगा मंत्रीवर भशिक्षक जी सुर्योदे से सुर्यास्त तक कर सकता हूँ बहुत अच्छे, तो आरम कर याँ अच्छा नमस्कार एक और एक और चलिए और नमस्कार विछाईए आप को दंड बैठक और सूर्य नमस्कार बिछाईए आपको 100 दंड बैठक और 200 सूर्य नमस्कार करने चलिए आरम कीजिए कितने दिनों में करने अभी इसी शन प्रारम कीजिए अभी अरे करिए ना एक अरे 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 पंडित रामकृष्णा चा कर रहें आप अभी तो केवल पांची हुए है और इंचानवे शेष हैं अब हम समझ गए कि आपसे क्या करवाना है वही जो आप तरल्टा से कर सकते हैं दोड़ हम दोड़ते हुए इस वन के साथ चक्कर लगाएंगे चलिए नहीं उच्छी थै फिर दंड बैठक कर लीजिए अजी ए टोली ए बोड़ते हैं वाई नहीं वहा ठाब बोड़ते चलिए चलिए अरे चलिए बहुत अच्छे हैं पंदी वार इधर भागते हैं इधर दुए इधर अच्छे बहुत अच्छे बंदी रामकृष्न हम आपको बताते हैं कि इस जाडियों में किस प्रकार से भागा जाता है अपनी आखों को बचा के रखिए देखिए हम आपसे कह रहें न पंदित रामकृष्न पंदित रामकृष्न है हाँ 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 चलो पंत्री वार्शे तो प्रांट बचे हाँ है बंदू आम का बगी चाहे और भूख लगी है सही जगा आया रामा हाँ बंदू अब जी भर क्या आम खाएंगे हाँ जी जूज जीए जीए भर रामकृष्न गचर जीए खाँ हाँ है को अँता ऑल तर्शेश गामकृष्न एग बंदूज चर्शे ग्हाँ हाँ अचाँ है और को लोगडी जा पर चाहाँ है अरे अग भाग क्यो रहा है अभी तो भागने में भलाई है अच्छा यह अदर ले आता जो पिर दो पिदे दो अज़े क्या लगा था तू मुझसे तेज बादा था तू मुझसे तेज बाग सकता है मुझे परेशान करने के लिए आया था देख मैं तेसे तुझे मार-मार कर मक्ही बनाता हूं ले रामा इसे कहते आस्मान से टपके और खजूर में लटके अब इससे कैसे निपटेगा आज तो तुझे सच मुच मसल के रख दूगा आज बिल्ली के मुझे शेर की तहार आ रही है रामा ये क्या कर रहा है कुलाडी पैर पर नहीं गिरी तो पैर पर कुलाडी मार रहा है इससे भीड़ेगा तो ये मसल देगा रामा जी तो चाहता है कि तुझे सच में मज़ा चखा दू पांस दिन की प्रतिक्षा नहीं हो रही मुझसे अरे आजा आजा क्या करता है मेरा क्रोध मेरे मस्तिष्क पर चड़ गया है तुझे तो मैं यहीं पटकर मार देता किन्तू किन्तू क्या राज आग्या राजा की आग्या रोक रही है मुझे क्या है यदि मैंने तुझे मार कर तेरी दशा बुरी कर दी ना तो महाराज को पित हो जाएंगे। और राज आदेश का उलंगण करने के डंड सवरूप हम दोनों को कारावास भीजवा देंगे। तुझे कारावास जाना है क्या? ने-ने-ने, मुझे कारावास नहीं जाना हाँ, मुझे भी नहीं जाना कारावास इसलिए मैं तो मुकाबले के दिवस्त की प्रतिक्षा करूँगा है, चलता ए, परंदू, तेरा दंड? कैसा दंड? उन्हे मुझे मदुमक्यों से कटवाया है, उसका दंड और वो दंड मैं तुझे दे कर ही रहूँगा, पंडित रामा ने-मदुमक्यों के छत्ते पर पत्थर मारा था ना अब मैं तुझे युँँ गुमा कर उस छत्ते पर मारूँगा मूर्क! मैंने पत्थर नहीं मारा अच्छा, तो अपने आप उड़कर आ गया था? अब मैं कैसे समझाओ तुझे क्या है कि तु स्वैम को मेरी जगे पर खड़ा लगकर देखी नहीं सकता अच्छा, हाँ दहट मैं आ गया तेरी जगा, अब बोल वाह, कितना बुद्धिमान है तु ऐसे मुझे भूख लगी थी हाँ, भूख तो मुझे भी लगी है तो? तो मैंने आम तोड़ने के लिए पत्थर उठाया तुने उठाया अभी तक तो नहीं उठाया उठा लेता हूँ सत्पश्चाथ आम तोड़ने के लिए मैंने उधर पत्थर थेका अच्छा? तो मैं भी घुमा कर मार देता हूँ ए, घुमा कर नहीं मारना है उस दिशा में मारना है जिस दिशा में मैंने मारा था स्वादिश्टाओं हाँ, उस दिशा में निशानल लगा के पत्थर मारना हाँ आम तूट कर गिरेगा हाँ, आज भर पेट खाऊंगा अब समझ में आया, यह हुआ था गूम के पत्थर छत्ते पे लगा था मदुमक्य घूमकर आ गई, अब निपर मदुमक्यों से परथार पंडित रामा कृष्णा की पराजय सुनिश्चित है हाँ, मदुवान यहाथी जैसे शेतान से मिलती शक्ती के साथ बढ़को एसा पतीत होता है जी हमारा जबडा ही टूड़ गया अई, हो मार दिया यह बिखारी कौन है, इसको भीतर कैसे आने दिया मैं बिखारी दिखता हूं तुम्हे हुवड़ का दुक हती लाह पतिकों की आपको, प्यांते बिन याप है ।।॥।। अभी ब्षब्टकों क्या, प्यसांते की आने याप और याने बाऋफ प्यसांते जाप ।।।।।।।।।। झांते जाबले कुल।।।।たき Mond यह आपकी सुन्दर मुख पर क्या हुआ शेतान जी यह भी रामा का ही किया धरा है उस दिन मुझे अपने घर के सामने गिरा दिया और अब मदू मक्खियों से कड़वा दिया उसने शेतान जी जब भी रामा कुछ करें उससे साउधान रहना हां अरे यह रामा मुझे मुकाबले तक ठीक रहने देगा भी के नहीं चिंता मत करो शेतान से चिंता मत करो आज उसकी युक्ति पर ताला लग जाएगा अरे ताला तो दर्वाजे पर लगता है उस पर कैसे लगेगा यह युक्ति भी तुम बुंधी के द्वार से बाहर निकलती है ना बस यू समझ लो आज पंडित रामाकृष्णा की बुध्धी कत्वार बंद होने वाला है आज दर्वार में पंडित रामाकृष्णा पर येक और आक्रमन खोंगा तो दर्वाबार लाएगा पंडित रामाकृष्णा की हार मामंत्री जी महाराज पंडित रामकृष्णा का अभ्यास ठीक तो चल रहा है नहीं महाराज पंडित रामकृष्णा नहीं कर पा रहे हैं वो तो हमें चक्मा देकर भी भाग गए अब भना उन्हें हम कैसे कुछ सिखा पाएंगे महाराज परन्तु आप कोने सिखाने का प्रियास करते रहना चाहिए तिमारा सुजी अन्त तै अश्ति दिगज हैं विजेनगर के अब अश्ति दिगज की पराज है समझो दर्वार की पराज है आने दीजी आज पंडित रामक्रिष्ट उन्हें आज उत्तर देना होगा हमारे प्रश्णों का पंडित रामक्रिष्णा के पराजित होने के बश्चारत माराज से अश्तिकज का पद अवश्य चीन लेंगी प्रणाम माराज आप मुझे जाड़ियों में छोड़कर आ गए पता है ने आपको कितना डूण रहा था पंडित रामक्रिष्णा डूण तो हम आपको रहे थे पर आप हमें वहां मिले नहीं इसलिए हम यहां आ गए हमें तो लगता है आप हमें चक्मा देकर कहीं चले क्यों कि इस इंप यहां कितनी आवाजे ढ़ीश् comprehensive किन वहां कि आप में क्यों आपने गए नहीं फाद देखिया तो भागाबार में आया चलाया देखिये महराज क्या हलत हो यह मेरी शमा कीजिये पर अब अब déjà也可以 कराहरि कि में हम आपको जाड़ियों में देखी पाया हूं हाँ ऐसे ही हुआ था हाँ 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 चलो बच गया आज की कारवाय आरंभ की जाए माहमंद्री जी महाराच महाराच कुछ फर्यादी आये प्रस्तुत किया जाए उन्हें जो आग्या महाराच बस तुमारे दुख के दिन दूर होने वाले प्रन्तु तुम्हें बस वही करना होगा जो हम पहेंगे ये फर्यादी नहीं नहीं आफ़त है पंडुत रामा कृष्णा के लिए प्रणाम महाराच मेरा नाम देवदास है मेरे साथ अन्याय हुआ है मुझे न्याय चाहिए महराज, किसी ने मेरा धन बहुत सालों तक तुक्ड़ों में लिया है और अब वो देने से इंकार कर रहा है महराज, मुझे मेरा धन ब्यास सहित वापस चाहिए और वो गत्ती कौन है? उनका नाम है आचारे, चक्रपानी क्या आपको ग्यात है? आप किस पर आक्षेप लगा रहे हैं? वो हमारे गुरु हैं महराज, जूट कहूं तो सर कटवा दीजिए आप चाहे तो उन्हें बुला कर पूछ सकते हैं यहीं दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा हमारा दाओ सही चल रहा है विजयनगर नरेश को आचार्य का प्रणाम स्विकार हो कहिए महराज हमें कैसे स्मरण किया अरे, देवदास तुम, तुम यहां भी पहुँच गए विक्षप्थ हो गए हो क्या विक्षप्थ जी महराज, ये आज प्राता काली हमारे निवास पर आया था और हमें व्यतित कर रहा था आपकी शिक्षा मुझे रोजगार नहीं दिला पा रही है इसलिए आज तक विध्या ध्यन के स्वरूप जितना भी धन मैंने आपको शुल्ग के रूप में दिया है वो मुझे ब्यास सहित वापस चाहिए दिवोदास और इस विक्षिप्ट को देखिये माराज ये यहां भी चला आया क्यों दिवोदास, क्या यही बात है माराज, मैं बेरोजगार हूँ मेरे मातापिता ने मुझे बच्पन में ही इनके पास शिक्षा ग्रहन करने के लिए भेज दिया था हर माह, सौ मुद्रा का शुल्क भी देते थे इन्होंने मुझे पूरे बारह वर्षों तक पढ़ाया उसके पश्यात, पाँच वर्षों तक मैं देश में रोजगार के लिए भटकता रहा आने जाने में, खाने पीने में मेरा बहुत सा धन व्यर्थ हो गया महराज, जब इनकी शिक्षा मुझे रोजगार नहीं डिला सकती तो मेरे किस काम की मुझे मेरा धन पुना चाहिए महराज यह आप क्या कह रहे हैं दिवोदास गुरुवर्ण ने आपको सिक्षा दी जिसके एवज में आपके परिवार ने इने शुल्ख दिया अब आप कह रहे हैं आपको वो शुल्ख बना चाहिए क्या यह अनुचित नहीं होगा यह सरासर धूर्थता है माराज कैसी धूर्थता मुर्ख तो मैं बना हूँ जिस रोजगार को पाने के लिए शिक्षा ग्रहन की वही रोजगार मुझे आज तक नहीं मिल पाया जबकि शिक्षा देने का इनका रोजगार मेरे बाल्यकाल से चला आ रहा है बस देवदास तुम अपनी सीमाई लांग रहो मैं केवल सत्ते कह रहा हूँ आप ही बताईए महराज यदि आप दुकान से आलू या कोई वस्तू धन देकर खरीदते हैं और वो वस्तू खराब होती है या कारी योग्य नहीं होती तो दुकानदार धन देता है या नहीं बहुत अच्छी वैसे ही यदि इनकी शिक्षा मुझे रोजगार नहीं दिला पा रही तो मेरा धन पुना लोटना चाहिए बिलकुल लोटना चाहिए ये मुझे केले की आवाज नहीं है और भी बहुत है मेरे जैसे भीतर आजाओ मित्रों महराज इनको भी अपनी शिक्षा का धन पुना चाहिए महराज क्योंकि इन्हें भी शिक्षा ग्रहन करने के बाद रोजगार नहीं मिल पाया है अच्छा तो तुम सब हमारे चात्रा होकर भी हमारे विरुद शट्यंत्र कर रहे हो न्याई की गुहार को यदि आप शड्यंत्र कहेंगे गुरुदेव तो स्मरण रखे इस आवाज को क्रांती में बदलने में विलंब नहीं होगा हम सब शिक्षा के शड्यंत्र के मारे हुए हैं हमारे परिवार ने बच्पन से ही अपना पेट काट कर हमारी शिक्षा का शुल्क भरा है परन्तु शिक्षा पूरी होने के बाद हमें ग्यात हुआ कि ये शिक्षा हमारे किसी काम की नहीं है तो फिर ऐसी शिक्षा पर खर्च किया गया धन आप पुना लोटा क्यों नहीं देते आचारे जी हमको न्याय चाहिए माहराज जिस देश में युवा हमारी तरह मुर्ख बनते हो उस देश का क्या होगा माहराज हमें न्याय चाहिए माहराज माहराज समस्यात्यंति जटिल है यदि सारे बेरोजगार लोग यहां राजदर्बार में पत्रित हो गए तो माहराज यदि इस समस्या का समाधान नहीं किया तो राजजी में विद्रो फैल सकता है रामा कहा था ना कोई न कोई बड़ा शड्यंत रचा गया है इन छात्रों को मौरा बना कर इससे पूर्व किये चिंगारी अगनी बनकर पूरे नगर को भस्म कर दे इस चिंगारी को बुझाना होगा रामा किष्णे से भी सहायता की अपेक्षा नहीं की जा सकती है तो स्वयम शैतान सिंग की चुनोती से विचलित है महाराज दुविधा में है मुझे ही कुछ करना होगा आप सब महाराज के दर्बार में न्याय के लिए आए हैं तो न्याय अवश्य मिलेगा किन्तु ध्यान रखे शोर मचाने से न्याय नहीं मिलता तरक और साक्षी से मिलता है अब और क्या तरक और साक्षी चाहिए आपको जबकि हम पीडित स्वयम आपके समक्ष खड़े हैं हमें न्याय चाहिए ठीक है आप हमें एक दिवस का समय दीजी विश्वास रखे आपको न्याय अवर्श्य मिलेगा बंडित रामा क्रिश्ना जी आप किन्हे न्याय देने की बात कर रहे हैं ये लोग न्याय से नहीं छल से धन प्राप्त करना चाते हैं हमें तो ये कहते हुए भी लज जाती है कि ये हमारे चात्र है किन्तो एक बात हम स्पष्ट कह देना चाते हैं हम इन्हें एक धेला भी नहीं देंगे क्योंकि हमारे पास धन है ही नहीं हमारे पास धन है ही नहीं माराज ये तो आज ही धन देने से मुकर रहे हैं तो फिर हम कल की प्रतीक्षा क्यों करें हो सकता है कि कल नेड़ने गुर्वर चक्रपानी के पक्ष में हो और इन्हें धन देने के आवश्यक्ता ही ना पड़े हो सकता है ये सिद्ध हो जाए कि इनकी दी हुई विद्या द्यर्थ नहीं गई ऐसा नहीं हो सकता हो सकता है मैं सिद्ध करूँगा और आप यदि सिद्ध नहीं कर पाए तो तो क्या आप चक्रपाणी जी के स्थान पर हमें अपना धन देंगे? वाह बहुत अच्छे चुप क्यों हो गए पंडित रामा कृष्णा हमारा धन व्यास साइट लोटाएंगे उत्तर दीजे बताईए पंडित रामा कृष्णा जी क्या आप हमें अपना धन पुना देंगे? यदि आप हाँ कहते हैं तभी हम कल तक प्रतीक्षा कर सकते हैं अन्यथा हमें न्याय आज ही चाहिए वाह हमारी चाल सफल हो रही है पंडित रामा कृष्णा हमारी शिदेंद्र में भस रहा है उचित हैं यदि मैं आपको गलत सिध नहीं कर पाया तो गुरुवर्चक्रपाणी के स्थान पर आपका धन मैं लोटाओंगा ये फसापन बित रामा कृष्णा बित रामा कृष्णा ये आप क्या बोल रहा है उचित है फिर आप धन की व्यवस्था कीजिए क्योंकि आप हमें गलत साबित नहीं कर पाएंगे ये क्या कर दिया आपने पनित रामा कृष्णा दिवोदास की समस्या का समाधान कैसे लाप आएंगे आप विजेई होने के आदट ने गहीने दुस्सा असी तो नहीं बना दिया रामा तू पागल हो गया है क्या कले की ओधा से यूद की मुकाबले के चुनोती सुईकार कर ली और आज ये चुनोती दिवोदास की चुनोती का कोई तोड़ हो ही नहीं सकता है रामा वो हारेगा दिवोदास मौध है अप कल आईए कल्यातो पंडित रामखिष्ण आपको गलत सिद्ध कर देंगे या अपना धन वो आपको दे देंगे धन्यवाद महराज महराज हमें भी आग्या दीजिए कुरुवर लपंडित रामक्रिष्ण सत्यकाय किसी मापुरुष्ण कि जीतने की आदत पुरी होती है आपको ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा है कि आप इस बार सीमा लांग रहे हैं हमें खेद है कि हमने आप जैसे अतिम महत्व कांक्षी और दुस्सासी व्यक्ती को अश्ट दिगज के पद के लिए चुना है जी हाँ पंडित रामक्रिष्ण अब देखे न देखे देखे महराज को कितना विश्वास है आपको आपको विजे नगर का अश्ट दिगज बना दिया और आप ऐसी मुरख्टा कैसे कर सकते हैं ये दिवदास की चुनाती को कैसे हल कर पाएंगे आप तत्यक अदनेगरूर का बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा बंदी जा रही ये बहुत बड़ी समस्या बंदी जा रही है जी मराज योग्य लोग रुजगार के लिए भटक रहे हैं जबकि अयोग्य लोग बड़े बड़े पदों पर पैठे हैं अन्नित रामकृष्णा मरन रहे जदि इस बार आप पराजित हुएं तो अश्टर दिग्गस का पद आप से छीन लिया जाएगा महाराज कृष्ण देव राएकी महाराज कृष्ण देव राएकी महाराज कृष्ण देव राएकी महाराज कृष्ण देव राएकी लब गई पंडित रामकृष्णा की भैस पानी में ये भसा द्वरी समस्या में एक और शैतान सिंग्ग, दूसरी अटी वदास एक दूविधा को सुलजाने में लगा राएक दूसरी में अवश्य पराजीत होगा ये पंडित रामकृष्णा ये क्या रामा ये तो अनुचित है तू ये सब महाराज और राज्य के लिए ही कर रहा है ना तो महाराज तुझे ही गलत क्यों समझ रहे हैं तू उनको सच क्यों नहीं बता देता है कि योधा की चुनोती तुने उनके प्रान बचाने के लिए और दिवदास की चुनोती राज़ और आचारे चक्रपाने का समान बचाने के लिए सुचार की है नहीं बंदू, भलाई करके कभी जताना नहीं चाहिए, हमें तो केवल अपना कर्म करना चाहिए, और मैंने जो किया, वो मेरा धर्म है अरे कर्म कांडी, ये कर्म नहीं कांड किया है, तु जीतेगा क्यासे रामा, तेरे पास ना तो शैतान सिंग की काट है, ना ही दिवोदास का थोड़ अरे मौनी बाबा, कुछ तो बोल हमारी सुकता बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है अब हमें आग में और घी डालने का काया करना है, और हमें? तुम लोग वही करते रहो, जो हमने तुमें कहा है देखिये, देखिये तथाचारी जी, वो पंडित बहुत ही बुद्धिमान है जब भी उसके घर जाता हूँ, अत्यंत पीडा पाता हूँ चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं है, शैतान सेंग, अब तुम मात्र पंडित रामा कृष्णा का ही बुरा होने वाला है उठालो यह! शादा क्या उठालो, क्या ये सब? मेरे बस्तर इसे फेक कर दौर क्यों बन कर लिया? लोटा, अरे अम्माई, क्या है ये सब? समझ नहीं आ रहा है, ज्यानी पंडित आपको घर से निकाल दिया गया है, अपने कपड़े बर्तन सम्हाल, अब तो किसी पेड के नीचे रहना पड़ेगा तुझे क्या बोल रहा है बंदू, पेड के नीचे सोना पड़ेगा, सोते समय किसी केड़े ये सापने डंक मार दिया तो, वन ने पशू भी उठा कर ले जाता है, उसे तो उठालो कहने कि आवेशकता भी नहीं पड़ेगी नहीं, अरे, अमा, शारद्या गुंडपबा, अरे, दुआर खोलो, दुआर खोलो, नहीं, तो मैं सचमे घर छोड़का सधार के लिए जरा जाओंगा, मैं बता रहा हूँ, अच्छा हुआ जो, दूआर क्ोल दिया, नहीं, तो मैं सचमे जरा जाता हां, रहा हूं, शेतान स निपटने की युक्ति मिली? नहीं मिली है, इन तो मिल जाएगी. तो ठीक है, आप भी समझ लीजिए कि हमने ये दौर आपको विदाई देने के लिए क्लिए खुला है. इस घर के सारे दौर आपके लिए स्कतेव के लिए बंदो चुके है. मेरे विषये में सोचो, मैं क्या करूँगा, कहा रहूँगा. उन्हें शयतान सिंग की चुनोती सुटार करने से पहले हमारे विषये में सोचा था? नहीं, नहीं सोचा था. मुझे इस घर में रहना ही नहीं है. यहां मेरे प्रांच संकट में हैं और इन सबको अपनी पड़ी है किसी को मेरी नहीं पड़ी है किसी को मेरी नहीं पड़ी है किसी को मेरी नहीं पड़ी कि तू मेरी माता श्री मेरी पत्नी श्री और है तू नहीं मेरे घर की स्रिया तो ऐसी है जो मुझे बाल बाल घर से बाहर निकालती है और तू गुंडपे सुन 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 स्रक्चा मित्र वो होता है जो अपने मित्र के लिए अपने प्रांड तक दे दे तू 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 इन दोनों स्रीयों के साथ मिलकर मुझे घर से बहाँ निकालता है ना अरे मुझे इस घर में रहना ही नहीं है कोई नहीं है मेरा कोई कैसे रहे हैं किसी को मेरा साथ नहीं देना है कोई मेरी सुनने को तयार नहीं है देखा इश्वर इस घर में में लिए कोई जगे ही नहीं है, मैं जाना हूँ ए बंदू रामा, यहाँ सच में कोई तेरा हाथ पकड़ कर रोकने वाला नहीं है, अब तुझे जाना ही होगा उचित है, मैं जा रहा हूँ, अमा मैं सच मुझ जा रहा हूँ उचित है, मैं चला जाता हूँ मैं इस घर को छोड़ कर जा रहा हूँ कोई मुझे हम सभी तुझी को लेकर चिंतित है तुझे ये समझाने के लिए इस अब कर रहे हैं कि तुझसे तुटी होई है बता कितनी बड़ी मुक्ता की है तुने शतान सिंग जैसे योद्धा से कैसे लड़ पाएगा तू रामा इश्वर की कृपा है कि इनको दिवोदास की चुनोती के विशय में अब तक ज्यात नहीं है नहीं तो तेरा पिटकर घर से निकल लगता है रामा के घर पर तो शांती है गुरुवर हम जाकर करें इतना शांती भंग तो चलो ना सब नहीं सब नहीं एक एक करके शांती भंग करनी है ताकि पंदित रामा कृष्णा को सोचने का अफसर ही न मिल पाए और सबसे पूर्व हम और दनी बनी जाएंगे आओ लामा और कितना दबाओ तुछ सोचा सोच आने वाली थी तुने टोक दिया अब सोच चले गई ना देखो इसको जिला दिया चाड़ा ये क्या है काड़ा दे रहे ये कॉल सा तरीका है काड़ा देने का बोल भी तो सत्ती थी ना अगर बोल से तो आपकी सोच चली जाती तो ठीके ठीके जिला क्यों रही हो पुस्ट दला बंडित रामकिष्णा हम आप इसे मिलने आए अब ठीक है ने रामा अब ये लोग दिवोदास वाली बात सबको बता देंगे हाँ हाँ गुरुवर मैं मैं बिल्को ठीक हूँ अब चली ना बाहर चलकर वर्टा लाप करते हैं मुझे खुली हवा में विचरने की अत्यांतावर्शक्ता है दोरा वार है अब हम क्या करें आपकी अजया दोनों समझ सकते दोरावार जो हुआ है आपर देवोडास की चुनोति को भी सुईकार कर लिया है दिवोडास की चुनोति हाँ दिवोडास वो आप कैसे जानेंगी वो एक वेरोजगार विध्यारती है और यह भी कहा है यदि यह उन्हें गलत प्रमानित नहीं कर पाए तो उन सब का जितना भी धन है यह स्वयम देंगे अब सूची आप सब सूची उन सब का मिडाकर धन राशी कितनी हो जाएगी कई सहस्त्र मुद्राएं कई सहस्त्र हाँ तू कहा से लाइगा अब आगे सुनिए आगे सुनिए हमारी बात पूरी नहीं हुई है इससे भी भयानक बार महराज ने सबस्ट कह दिया है यदि कर पंडित्रामा किष्णा पराजित हो गए तो इनसे अश्ट तिकज का पद भी छिल जाएगा बगाई ये बंडित्रामा किष्णा आप क्या क्या बचा पाएंगे दिवोदास से अपना धन महराज से अश्ट दिगज का पद या शैतान सिंह से अपने प्राम सच में दोरा वार हुआ है आप पर दोरा क्या तो तीरा हो गया महराज ने भी तो कर दिया अब हमें गयात नहीं आप कैसे बचपाओगे हमें चिंता हो रही थी इसलिए हम चले आए अब चलते हैं हाँ प्रात्ना करेंगे हम आपके लिए मत किजिए किन्टो गुरुजी आप तो कभी प्रात्ना करता ही नहीं है अब तो आपने बिना नहाय खाना खा लिया था आज हम प्रात्ना करेंगे अपने प्रिये मित्र पंडित रामाकृष्णा के लिए और तुम दोग बाहर मिलो आज तुम्हें तुम्हारी अम्मा याद न दे लाई तो हमारा नाम भी था था चार या नहीं चलते चलो अम्मा दीवदास तुम्हार? हाँ आपका कारिस सरल करने आये हैं कौनसा कारिस? कल आप पराजित जो होने वाले हैं और संपूर्ण नगर जानता है कि आपके पास इतना धन नहीं है कि आप हमको दे सकें इसलिए मैं इनको लाया हूँ ये आपको धन देंगे अम्मा धन देंगे आये आये आप सब भी आये पीतर आये तुनिये आये आये एक शंडुक ये ये मुझे धन क्यों देंगे? आपके घर के एवज में देंगे भाईयों एक एक चीज अच्छे से देख लो कहीं कोई अन्याय नहीं होना चाहिए एक ये पाच मुद्रा का होगा नहीं नहीं अम्मा कह रही है कि ये साथ मुद्रा का है अम्मा ने इसे मदुराई से मंग आया है ओ अमेश्वरी ये पचीस मुद्राओं का होगा नहीं नहीं अम्मा कह रही है कि ये पच्पन मुद्रा का है अम्मा ने इसे निवाली पर ख़रीदा था इस निवास के मैं सिर्फ 15 सहस्त्र मुद्राएं ही दे सकता हूँ 16 सहस्त्र मुद्राएं तो हम भी दे सकते हैं परन्तु इससे अधिक नहीं दे पाएंगे क्योंकि निवास साधारण है 15-16 सहस्त्र मुद्राओं से हमारा क्या होगा? हमें तो 70-80 सहस्त्र मुद्राएं लेनी हैं रामक्रिष्ण जी, आपके निवास थान के साथ आपके घर के आभूशन भी लेने होंगे हाँ? आभूशन? वैसे आभूशन कितने हैं आपके पास? हमारे आभूशन क्यों? कल आपकी पराजे तो निश्शित ही है न? इसलिए हम आपका घर, सामान, आभूशन सब विक्वाने आये हैं ताकि कल आप हमारा धन चुका सकें चलो भाईयों खरीदारों एक-एक वस्तु देख लो और ठीक से मोल लगाना स्वपनों में भी ऐसा मत सोचना दी वो दस नाहीं मैं पराजित होँगा और नाहीं मेरा खर बिकेगा अपने आदमियों को लो और निकलो यहां से अमा हम निकलो चलो निकलो निकलो यहां से निकलो सबके सब निकलो पंडित रामा क्रिष्णा जी आज तो जा रहे हैं हम किन्तु कल सैनिक भी हमारे साथ होंगे और फिर तुम से मिलकर भी अपने निवास को नहीं बचा पाओगे सब्सक्राइब। तुम क्या बोल रहे है अमा रुको कैसे हो पंडित रामा मुझे देखकर चौंक गई गया मियाँ पधारने का कारण अपने शिकार की रखवाली तुम क्या है ना अब तुमारी इस गर्दन पर मेरा अधिकार है और हो सकता है कि कल तुमारा ये निवास बिख जाए और बेगर होने के पश्चात ये पून संभावनाई है तुम अपने प्राण बचाकर भाग जाओ मैं क्यू भागूंगा प्राण किसे प्यारे नहीं होते रामकृष्ण और तुमारी इस गर्दन को तो मैं आखाडे में काठी दूँगा इसलिए अपने साथ ये चार लठैत लायो जो तुमारे खर के बार तुमारे उपर पहरा देंगे ताकि तुमारा ये खर बिखने के पस्चात मुकाबला होने तक तुम्हें यहां से ये भागने न दे चारो दिशाओं में फैल जाओ और चारो पहर इस पंडित पर निगरानी रखो किसी भी सुरत में यहां से भागना नहीं चाहिए एक बात तुम भी स्पनन डखना शैतान सिंग चाहे जो कुछ भी कर लो मैं तुमसे मुकाबला अवश्य करूँगा यदि नहीं करोगे तो विवाश्च करना मुझे अच्छे से आता है लो अपको हमारे भागने का मार भी बंद हो गया अम्मा इन्होंने मैं कहीं का नहीं चुड़ा आज सत्य में तेरे जीवन का सबसे बुरा दिवस है रामा द्वार खोल पक्का यम्दूत होगा अब उसी का अनाशेश है अले, गुरुवर चक्रपानी, आप यहाँ? आये ना, बीतर आये जी क्या, आपकी भी कोई चुनोतिस विकार की है इन्होंने? नहीं पंडित रामा क्रिश्ना ने हमारे लिए अपे तो यूं कहे के संसार के समस्त गुरुवों के लिए चुनोतिस विकार की है पंडित रामा कृष्णा से अधिक इस संसार में कोई साहसकर ही नहीं सकता पंडित रामा कृष्णा तुम सत्य में सबसे भिन हो तुम हमारी आशा की अंधिम किरन हो कल दर्बार में क्या होने वाला है ये सूच कर ही मन विचलित हो रहा है यदि तुम हार गए तो लोगों का गुरूओं और शिक्षा से विश्वास ही उठ जाएगा और विजय नगर में ही नहीं आपे तो संपूर्ण भारत द्वरश में अराज़ता फैल जाएगी तुम तो भली भाती समझते हो कि गुरू अपने सभी छात्रों को समान रूप से शिक्षा देता है किन्तु सभी छात्र समान रूप से शिक्षा ग्रहन नहीं करते और यदि तुम कल पराजित हो जाते हो तो वे सभी छात्र जो अपनी अयोग्यता के कारण बेरोजगार है अपने गुरूओं से अपनी शिक्षा पर हुए व्याय को मांगने चले आएंगे तद पस्चाथ कोई भी गुरू किसी भी छात्र को शिक्षा नहीं देगा ना ही कोई छात्र शिक्षा के लिए आएगा अब तुम ही कोई मार्क दिखा सकते हो पहन तो घी क्या मार्ग निकालेंगे गुरुवर कि तो खुदी अपने समस्याओं के कारण कंगाल होने की सीमा पर खड़े है नहीं अंडित रामा कृष्णा हर असंभव को संभव कर सकते है हमें पूर्ण विश्वास है कि ये हमारी समस्या का समाधान अवश्य करेंगे क्यों रामा कृष्णा समाधान करोगे न मैं प्रयास करूँगा गुरुवर बाकी मा के कृपा अब हम प्रस्थान करेंगे अब हम प्रस्थान करेंगे रामा, बहुत ही चिंतित लग रहा है। जो वो कर रहा है, संसार के हित के लिए कर रहा है। इश्वर करे, उसे समाधान मिल जाए। हाँ, अम्मा, हम जाकर उनकी मदद करे। नहीं, उसे एक कान्थ चाहिए। एक कान्थ ही, उसे समाधान देगा। पोचिते हमाँ थोचिते हम पोचिते हिवाल 吧 पोचिते हैं 6 me बोर हो गई, हमने तो अभी तक कोई समधान भी नहीं सोचा हे मा, कौन सा हैर लेकर जाओंगा दर्बार में आए गई क्या बात है पंडित रामा कृष्णा जी, आज आपके मुख पर आत्म विश्वास की कमी जहलक रही है क्या बात है, तो ख़दा ही है पंडित रामा कृष्णा, पर अंदु कर्मों का फन तो भोगना पड़ता है अब ज्यात नहीं महराज ने अगला अश्दिगत चुना भी होगा या नहीं चुना होगा रामा, क्या करेगा आज? दिवदास आने ही वाला होगा क्या कहूंगा दिवदास से? कैसे गलत सिद्ध करूंगा उसे? बड़ा उदास लग रहा है पंदीत रामाकृ्ष्णा, कुछ बोल भी नीड़ा है पणुतर्णा जी पंदीत रामाकृ्ष्णा जी पसीना आपके माथे पर पसीना क्यों, कैसे ? किसल antibiot comma पंधित रामा किसना जी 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 पं पंखे को चलने का काम को हमें स्यम करना पूता है अजानक से पंडित रहमा कृष्णा इस प्रिकार से मुस्कुरा क्यों रहा है महाराज कृष्ण देवराई की जैए महाराज कृष्ण देवराई की महाराज कृष्ण देवराई की महाराज कृष्ण दे उराएगी तो कहिए पनितरामकृष्णा महाराज तो समाधान मिल गया पनितरामकृष्णा समाधान तो हमको मिलेगा धन के रूप में हम धन ले जाने के लिए थेला साथ लेकर आये हैं रणाम महाराज हमें विश्वास है आज हमें न्याई मिलकर रहेगा और हमें पौर्ण विश्वास है पंडित रामा कृष्णा की बुध्धी मानी पर चक्रपाणी का आठ टके रणाम महाराज रणाम गरूर हमें पौर्ण विश्वास है कि आज पंडित रामा कृष्णा देव अदास को गलत सित कर ही देंगे तो कहिए पंडित रामा कृष्णा अब क्या कहना चाहते हैं आप अब देखिए पंठा जो है वो पसीना सुखाने का काम कर सकता है परंथ पंखे को चलने का काम तो हमें स्यम करना परता है अब आप देखते जाए गिर्वर कि किस प्रकार आप ही के दिये पंखे से मैं दीवोदास के पसीने कैसे छुडाते हूँ हाँ तो दीवोदास अब मुझे ये बताए कि आपके अनुसार आप सब की कितनी राशी निकलती कैसे देखे हम पाच छात्र है बारह वर्षों तक हमने आचारी जी से शिक्षा ग्रहन की है प्रती माह 347 मुद्राएं शुल्क में भी दी बारह वर्षों का हम सब का तीन लक्ष 71 सहस्तर 615 मुद्राएं हो गई एक माह का हुआ 347 तो बारह वर्षों का हुआ 12 गुणा 12 144 गुणा 347 हुए 49 सहस्तर 968 और पांच छात्रों का हुआ दो लक्ष 49 सहस्तर 840 तो आप अधिक क्यों बता रहे हैं आप गलत जोड रहे हैं आप केवल वो जोड रहे हैं जो हमने आचारे को प्रतिमाह दिया जो धन दिया है उसका व्याज व्याज का चक्रवरिधि व्याज वो कौन जोड़े का और प्रतेक व्यक्ति का चक्रवरिधि व्याज होता है 74 सहस्त्र 323 मुद्राय इसे पास से गुणा करेंगे तो 3 लक्ष 71 सहस्त्र 615 मुद्राय होंगी आप चाहे तो फिर से गणना कर सकते हैं नहीं नहीं उसकी आवशक्ता नहीं है मैं तो केवल यह देखना चाहता था कि आपको गणित कितनी अच्छी तरह से आती है और यह माना पड़ेगा कि आप गणित जानते हैं जी हाँ और यह ग्यान आपको गुरुवर चक्रपाणी से ही मिला है तो महराज यह तो सिद्ध हो गया कि गुरुवर चक्रपाणी ने अपने छात्रों को गणित का ग्यान बहुत अच्छे से दिया है अब आप मुझे ये बताईए कि आप रोजगार की खोज में सरुप्रथम कहां गए थे मैं सबसे पहले सूरत गया अच्छा सूरत वही न जो पूरब में बंगाल के पास है क्या बात कर रहे हैं आप सूरत पश्चिम भारत में है गुजरात में है अच्छा उसकी पश्चात कहां गए थे उसके बाद मैं उज्जैन गया उज्जैन वही जो व्यापार का मुख्य केंद्र है वही सूरत के आगे पश्चिम में तो है बिल्कुल नहीं उज्जैन सूरत से पूरब में है और वो कोई व्यापार का केंद्र नहीं है धार्मिक स्थल है महादेव का पौरानिक मंदिर है वहाँ पर जो बारह जोतिर लिंगों में से एक जोतिर लिंग है माता का शक्ति पीठ है वहाँ पे और वहाँ शिप्रा नदी के किनारे चार महा कुम्भों में से एक कुम्भ समय समय पर लगता है अच्छा हाँ, वही न, जहाँ राजा राम का राज हुआ करता था आप विक्षिप्थ हो गए हैं क्या रामाकृष्णा जी राम अयोध्या के राजा थे उज्यान तो राजा विक्रमादित्य की नगरी थी वहाँ आज भी विक्रमादित्य के बड़े भाई भर्थरी की साधना की गुफा है अवश्य होगी एक ना एक दिन भ्रमन करने अवश्य जाओंगा वहाँ आप ये बताएं कि उसके पश्चात आप और कहा गए उसके पश्चात मैं दिल्ली गया दिल्ली वही न जहाँ मनुस्मृति का न्याय चलता है रामाकृष्णा जी आप कितने अज्यानी है दिल्ली में मुगल शासन है वहाँ पर इस्लामिक कानून चलता है और मनुस्मृति का प्रचलन तो अब लगबख खत्म हो चुका है कैसे? केवल वही एक सहीता तो बची है भारत में अब क्या कह रहे हैं आप? और भी बहुत सारी सहीताएं है परशुराम की सहीता वशिष्ट, पराशर की सहीता और न्याय और नियम के लिए सबसे उत्तम और उत्रिष्ट है चानक्य की चानक्यनीती अच्छा वो सब रहने दीजिए आप ये बतेगे कि दिल्ली के पश्चात आप कहां गये थे? दिल्ली के पश्चात में कहां गया, कहां नहीं इससे आपको क्या लाब? वैसे भी आपको इतिहास, भुगोल, न्याय और दर्शन का तनिक भी ज्यान नहीं फिर भी बार-बार पूछ रहे हैं क्योंकि आपको ग्यान है आपको इतिहास, भुगोल, न्याय शास्त्र और दर्शन का बहुत अच्छा ग्यान है और ये ग्यान भी आपको गुर्वर चक्रपानी से ही मिला है ये मूर्ख दिवुतास, पंडित रामा कृष्णा की बातों में आकर साबित किया जा रहा है किसे चक्रपानी से खूब ज्यान मिला है अच्छा आप ये बताएगे के भुजन कैसे खाते हैं? पंडि पका कर खिलाती हैं? कमाल की बात करते हैं आप मैं बेरोजगार हूँ, अब विवाहित हूँ, स्वयम पका कर खाता हूँ अच्छा, क्या पकाते हैं? अच्छिन भारतिय, अध्र भारतिय, सभी तरह के व्यंजन पकाता हूँ रिवा? इतना सब पकाना कैसे आता है आपको? महराज ये भी इने हम नहीं सिखाया है असल में सभी भारतिय प्रांतों के भोजन प्रिय है इसलिए हमने अपने सभी चात्रों को सबी व्यंजन बनाने का तरीका सिखाया है ताकि जब वो भोजन बनाएं तो हम भी उसका आनन ले सकें आप ही ने भोजन पकाना सिखाया है किन्तु आप मैं क्या करूं भोजन पकाने के लिए अनाज घी तेल खरीदना पड़ता है और उसके लिए धन चाहिए बनाना जानते हैं। आपको इतिहास, भुगोल, दर्शन, न्याय शास्त्र और गनित का भी कितना अच्छा ग्यान है। तो यदि आप एक ऐसा भोजनाले खूल लें, जहाँ पे भारत के सभी प्रांतों के भोजन के साथ-साथ उन प्रांतों का एतिहास, भुगोल और दर्शन भी बताया जाए, तो कितना अनोखा भोजनाले खूल जाएगा। आप उस भोजनाले में अपने साथियों को हिस्तेदार भी बना सकते हैं। इस तरह आप सबको रोजगार भी मिल जाएगा। और लोगों को अच्छे भोजन के साथ-साथ उन प्रांतों का ग्यान भी मिल जाएगा। अपने गुरू के महत्व को समझें। गुरू का दिया हुआ ग्यान सदयव आपके पास रहने वाला है। उसे आपसे कोई नहीं छिन सकता। और उस ग्यान के बदले आपने जो अपने गुरू को शुल्क दिया है न वह बहुत तुच्छ है। यदि गुरू के दिया हुए ग्यान का उपयोग आप सही डंक से नहीं करेंगे तो वो ग्यान आपके प्रयोग में आएगा कैसे। गुरूबर यह ग्यान मुझे आज आपसे प्राप्थ हुआ कि पंखा हवा देता है किन्तु हवा प्राप्थ करने के लिए उसे जलना हमें ही पड़ता है। ठीक वैसे ही दिवोदास आपके ग्यान का सही उपयोग ही आपको आपके ग्यान का सुख दे सकता है। आप अपने ज्ञान का सही उप्योग ही नहीं कर रहें और बदले में अपनी बेरोजगारी का दोश अपने गुरू पर मणकर उनसे ही धन प्राप्त करना चाते हैं जबकि शिक्षा प्राप्त करने का सही अर्थ यही होता है कि आप रोजगार स्वयम पैदा करें शिक्षित होने के पस्चाद भी यदि आप अपने रोजगार के लिए दूसरों पर निर्बर हैं तो व्यर्थ है आपका शिक्षित होना भोज नाले खोलने के लिए धन क्या अउशकता होती है महराज परांतु धन हमारे पास है कहां हम देंगे धन आप सभी के रोजगार के लिए नहीं महाराज मेरे विचार से इन्हें धन देना उचित नहीं होगा क्यों आप इन्हें धन नहीं अनुदान दे वो भी रिन के रूप में ताकि अपने रोजगार से वो धन पुने कमाकर आपको लोटा सके फिर वही धन किसी और बेरोजगार के कारे आएगा उजित कथर आपका पंडित रामकृष्ण इससे आने वाली समस्याओं का समाधान भी हो जाएगा और उसी धन से बार-बार लोगों की सहायता भी हो पाएगे महराज, हमें पूर्ण विश्वास्था कि पंडित रामकृष्ण इस समस्याओं का समाधान निकाल ही लेंगे हमें आपके इस अश्ट दिगज़ पे गर्व है महराज पंडित रामकृष्ण धन्यवाद महराज, हमारा कार्य संपन्न हुआ अब हमें विदा कीजिए अन्यवाद करोगा और आप सब, आप सब शिक्षित हैं हम आप से अनुरोद करना चाहेंगे कि आप अपने शिक्षा का सही उप्योग कीजिए आपका धन्द आपको प्राफ्ट हो जाएगा आप जा सकते हैं पड़ाम महराज पंडित रामकृष्णा कल हमने दर्वार में कहा था कि हमें खेथ हैं कि हमने आपको अपना अश्ट दिग्गर्ज नियुक्त किया परन्तों आज हम अपने शब्द वापस लेते हैं और असल में हमने अश्ट दिग्ज का पत छिनने की बात आपको उकसाने के लिए कही थी ताकि आप शीक्र समादान खोच सकें महराज मैं जानता हूँ आपने ये बात मुझे उकसाने के लिए कही थी ताकि फिर एक बार मैं आपकी उमीद पर खरा उता हूँ हम विजे नगर राज्जी को सफागी शाली समझते हैं कि हमारे पास आप जैसा हाश्ट दिग्ज है आप विजे नगर राज्जी का कर्व है पंडित रामकृष्णा पंडित रामकृष्णा हमारे एक वार से तो तुम बच गए परन्तु हमारा दूसरा बार शेतान सिंग तुमें बचने का अफसर नहीं देगा अपनी समय है रामा मान जाओ अपनी पराजय को स्विकार कर लो नहीं मैं अपनी पराजय स्विकार नहीं करूँगा तो अपनी मरित्यू को स्विकार करो ये मारा ये मारा वो मारा बहुत अच्छा मारा क्या मारा ये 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 य मेश रोट राति हपी लग ऐप Warum चिल रही है और आप सब्सक्राइज अचर्य मैं जों के पंडित रामा किछना बहुत चिंता रहती है तो इनसे जुड़ा हुआ दिवा सप्न देखे पंडित रामकिष्ण की चिंता परंदु वो तो सकुषल है आज उन्होंने दिवदास से विजय प्राव किये है समस्या का समाधार निकाला है उन्होंने आज हाँ परंदु वो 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 शेतान सिंग की तलवार अभी भी पंडित रामकिष्ण और कैसे बताएं बताएं गुरुवर वो हमने देखा कि पंडित रामकिष्णा ने श्रतान सिंग को मार दिया है अध्भूत अध्भूत इश्वर करें आपका सपन सत्य हो गुरुवर पंडित रामकिष्णी की विजय हो करते हैं हम संभापता है ऐसा होता है एसा होता है परंटु परंटु क्या गरुवर आपकी शंका का कारान क्या है मुहरत महराज है अनुचित मुहुर्त, वो जो हमने स्वपन देखा महाराज, जिस मुहुर्त में देखा, तो वो मुहुर्त अच्छा नहीं है महाराज, उसका प्रभाव उलता होता है महाराज इसलिए पंडित रामा कृष्णा की पराजय एकदम सुनिश्चित यदि ये स्वपन एक पल के पश्चा आता अर्था अभी आता, तो मुहुर्त बदल जाता और इसका प्रभाव सीधा हो जाता पंडित रामा कृष्णा की विजए सुनिश्चित हो जाती परन्तु महाराज, यहां विचार योग की बाती है कि यदि पंडित रामा कृष्णा पराजय हुए, तो वस्वस्त विजे नगर की पराजय होगी महाराज सारा दोश पंडित रामा किष्णा का है इनकी अती आत्म विश्वास का दोश है महाराज और महाराज हमारी राय ये है कि पंडित रामा किष्णा को अश्ट दिगज के पद से निश्काशित कर देना चाहिए क्योंकि माराज यदि पंडित रामा किश्णा पराजित हो ए तो सब लोग यही कहेंगे कि विजयनगर के अश्थ दिगज पराजित हो गए कि यह यह सब हम विजयनगर की भलाई और संबान के लिए कह रहें क्यों पंडित रामाकृष्णा जी पंडित रामकृष्णा को कोई सद्मा तो नहीं पहुझ गया महराज पंडित रामकृष्णा क्या बात है अराज गुरुवर की बाते सुनते सुनते मुझे भी सुपना आया वहीं देख रहा था आज तो राद दर्बार में स्वपना समू आया हुआ है तो बताई आपको क्या सुपना आया क्योंकि अभी अभी गुरुवर ने बताया कि पुरत शुम है कि समय जो भी सुपना देखेगा वह अच्छा और सच्चा हो सकता है अच्छा मैंने गुरुवर कोई देखा माराज क्या देखा मैंने देखा गुरुवर नंगे पाओं चलते हुए विजयनगर की साथ बार परिक्रमा करते हुए मेरे विजय की कामना करते हुए मेरे लिए रक्षा मंत्र पढ़ रहे हैं महाराज वाह वाह पंडित रामकृष्णा क्या सुपने देखा है महाराज बहुत अच्छे अर्थाथ आपको ऐसे करना चाहिए गुरुवर हम क्यों करेंगे हम नहीं करेंगे अभी अभी आपी ने परश्य करेंगे और इनके ऐसा करने से केवल मेरी नहीं विजय नगर के अश्ट दिगज की विजय होगी क्योंकि गुरुवर तो मेरे और विजय नगर दोनों के शुप्चिन तक है है की नहीं गुरुवर सत्यवचन गुरुवर पंडित रामकृष्ण कुछ पूश रहे ह भाराज अब इसमें कहने वाली क्या बात है गुरुवर नगर की साथ बार परिक्रमा करते हुए मेरी विजय कामना करते हुए मेरे लिए रक्षा मंत्र अवश्य पढ़ेंगे हमारे हिदाव से हमको मात दे रहे हो पंडित रामकृष्णा देख लेंगे तुम्हें आपने कुछ कहा गुरुवर हां हां करेंगे करेंगे क्यों नहीं करेंगे अवश्य करेंगे करेंगे भाराज मेरी आपसे एक और विनती है गुरुवर मेरे और राजी के सम्मान के लिए इतना कठिन कारे करने जा रहे हैं तो इनकी परिक्रमा करते समय इनके साथ कुछ सैन परिक्रमा करने ही पड़ेंगी नहीं तो हम एक दो परिक्रमा करके लौट जाते पंडित रामा कृष्णा तुम हमको बुरा फसा रहे देख लेंगे तुम्हें उचित है तो जब गुरुवर परिक्रमा कर रहे होंगे तो उनके साथ कुछ सैनिक जाएंगे उनके अंग रक्षक पन कर क्यों गुरुवर ठीक है ना जी ठीक है भाराज उचित है अब आएगा अनंद गुरुवर आज की पश्चाथ आप दरबार में स्वपन नहीं देखेंगे परिक्रमा से तो गुरुजी का हाल बुरा हो जाएगा रहे इतनी गर्मी है मुझे तो लगता इस गर्मी में हमारे गुरुजी बिहोश हो के गिर जाएंगे अरे चुप रहो गदो मनोस कहेंगे जब भी बोलोगी बुरा बोलोगी देखते रहे ना हम इसका पूर्ण प्रतिक्षोद लेंगे पंडित रामा कृष्णा से पताथ शैतान से पूर्ण प्रतिक्षोद लेकर रहेगा आप आदमी नहीं हैं धोलक है धोलक है धोलक दोनों और से बचते हैं एक तरफ आप चाहते हैं कि मैं उस रामा को परास्त खरूं और दूसरी और उस रामा की विजेश्री के लिए परिकर्मा कर रहे हैं आप शैतान सिंग एक बात बता हो बुचो बुद्धी बड़ी की भैस है वो हमें दूद देती है बैल थे बैल हो बैलर होगे कुछ कहा क्या हम कह रहे हैं कि तुम हमारी इस बात का आर्थ नहीं समझोगे शैतान से अरे भैस के दूद देने से मिरे ना समझने का क्या आर्थ है शैमा क्रिश्णा ने तुम्हें अपने घर के बाहर किराया मध्व मक्यों से कटवाया उस अब बुद्धी का कमाल था बैसका अकार इतना बड़ा होता है परंतो मुरुष्य छोटा होते हुए भी उसे पाल तु बनाता है उसका दूद निकालता है यह सब दूद से होता है नहीं बुद्धी से होता है हम भी बुद्धी का खेल खेलेंगे पंडित रामाकृष्णा के साथ इस हायू में आप खेल खेलेंगे यह आपको शोबा देता है क्या यह खेल नहीं योजना है मुर्क देखो आज सबको लगेगा कि हम पंडित रामाकृष्णा के लिए विजय मंत्र पढ़ रहे हैं परिक्रमा के समय हम तुम्हारे लिए विजय मंत्र पढ़ेंगे और विजय शिरी तुम्हें प्राप्त होगी वाँ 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 तथाचार रेजी वाँ इसे कहते हैं मुझ में राम बगल में चुरी वाँ ठीक है ठीक है अधी गुशलो मत सावधान रहना जैनी मनी तुम्हारे साथ रहेंगे पंडित रामाकृष्णा की हर गती विधी हर तैयारी पर त्रिष्टी लखवाना ताकि त पंडित रामाकृष्णा से उत्तम तैयारी कर सको और बाकी का कारे हैं हमारे मंत्र कर देगी आप चिंदित मत हो ये तथाचारे जी मैं रामा की तैयारी पर दृष्टी रखूँगा और उससे अधिक तैयारी करूँगा बधाई हो रामा आज तुर विजय हो गया आज तुझे कोल परिशान नहीं करेगा बधाई झाली तैयारी